जय हिंद दोस्तों। आज की वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से अपना labour card renew कर सकते हैं। रिन्यू करना काफ़ी आसान है, लेकिन लोगों को इसके बारे में पता नहीं, इस वजह से रेगुलर कमेंट्स आते हैं कि आप वीडियो इसके ऊपर बनाएं। तो दोस्तों ये वीडियो कम्प्लीटली उन्हीं लोगों के लिए जो अपना labour card renew करना चाहते हैं। तो आइए चलते कंप्यूटर स्क्रीन पर, मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ किस तरीके से labour card को रिन्यू करना।
दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे लाके सेट कर लें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसकी सूचना, उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि labour card को किस तरीके से रीन्यू कर सकते हैं आप लोग, और एक एक स्टेप यहाँ तक कि रजिस्ट्रेशन से लेके फाइनल सबमिट तक आप लोगों को एक एक स्टेप बताते हुए चलूँगा। तो देखिए, सबसे पहले ई डिस्ट्रिक्ट की साइट हम ओपन करेंगे, क्योंकि labour card Delhi e district की साइट से बनाया जाता है और रीन्यू किया जाता है। तो गूगल पे हम सर्च करेंगे दिल्ली ई डिस्ट्रिक्ट दिल्ली और एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद जो सबसे पहली वेबसाइट आएगी आपको उसी को ओपन कर लेना। देखिए जो सबसे पहली वेबसाइट है इसी को ओपन कर लेंगे। इसे ओपन करने के बाद से देखिए सबसे पहला ऑप्शन होता है सिटीजन के लिए, यानी कि आम आदमी के लिए। अब यहाँ से देखिए सबसे पहला ऑप्शन है न्यू यूजर का, यानी जो लोग पहली बार इस वेबसाइट पे आ रहे हैं उनके लिए नया यूजर बनाना सबसे पहला मैंडेटरी काम है, क्योंकि उन लोगों को पता नहीं है कि हमारी आईडी क्या है, पासवर्ड क्या है। तो यहाँ से पहले आईडी पासवर्ड क्रिएट करनी होती है। और जितने लोगों को अपना labour card renew करना है, यानी उनका पहले बन चुका है, वो इस वेबसाइट से काम कर चुके हैं, तो उनके पास आईडी पासवर्ड 100% है कि होगा। तो मैंने भी यहाँ पे रीन्यू के ऊपर बनाया एक वीडियो, तो मेरे पास भी आईडी पासवर्ड है। मैं डायरेक्टली यहाँ रजिस्टर्ड यूजर के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए जैसे कि यहाँ पे आईडी कुछ आपको इस तरीके से शो करिए, सबकी आईडी कुछ इसी तरीके की शो होगी। सबका आईडी 10 नंबर से ही शुरू होगा और पासवर्ड ये हाइड है क्योंकि पासवर्ड मैं सबको शो नहीं कर सकता। तो यहाँ पे देखिए आईडी इस तरीके से, पासवर्ड यहाँ पे ये आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से हम कैप्चा कोड को डालेंगे, क्योंकि सबके पास आईडी बनी होगी, पासवर्ड बना होगा, तो वो लोग अपना डायरेक्टली लॉग इन करेंगे। तो कैप्चा कोड ये same to same captcha code दोस्तों ये इमेज होता है, इसको जैसे ये कैपिटल में, स्मॉल में, बड़े छोटे में, वैसे सेम टू सेम इसके अंदर हमें टाइप कर देना होता है। इतना करने के बाद यहाँ लॉगिन का बटन है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। और देखिए यहाँ पे भी नया रजिस्टर करने का ऑप्शन देता है, लेकिन हमारे पास ऑलरेडी आईडी पासवर्ड है तो हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आप लोगों के भी सामने कुछ इसी तरीके का एक डैशबोर्ड आएगा, जहाँ पे आपका नाम, date of birth, address, mobile number और ईमेल आईडी दिखाएगा। सबका कुछ सेम इसी तरीके से होता है, कुछ भी चेंज नहीं होता है। अब यहाँ से मैं सिंपली अप्लाई फॉर सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर देंगे।
और नीचे की तरफ चले जाएंगे। करीब 100 के ऊपर labour card के जितने भी ऑप्शन हैं आपको 100 नंबर के ऊपर ही दिखाई देंगे। देखिए यहाँ से 100 खत्म हो गया। अब यहाँ पे देखिए building and other construction worker का एक सेक्शन बना हुआ है, इसी के अंदर हमें रिन्यू का ऑप्शन दिखाएगा। तो देखिए मेरे पास शो हो रहा है 116 नंबर पे। ऐसा हो सकता है कि ये नंबर आपके पास कम हो या ज़्यादा हो, यानी कि 110 पे भी आपके पास शो हो सकता है और 120 पे भी। लेकिन ये जो ऑप्शन लिखा हुआ है ये सबके में सेम लिखा होगा, तो आप लोग इसे नोट डाउन कर लें और इस ऑप्शन को डायरेक्ट फाइंड एंड सर्च में क्लिक करते हैं। देखिए कंट्रोल सी से यहाँ कॉपी और यहाँ पे पेस्ट करूंगा तो यही एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप लोग डायरेक्टली ये ऑप्शन सर्च कर सकते हैं क्योंकि ये नंबर ऊपर नीचे होते हैं सबके में। रिन्यू होने का टाइम डिपार्टमेंट की तरफ से 7 दिन का कहा हुआ है, लेकिन इसमें इस समय टाइम लग रहा है, सबका टाइम लग रहा है, मेरा भी लग रहा है, आपका भी लगेगा, क्योंकि अगर डिपार्टमेंट की तरफ से अगर इशू किया जाएगा तो होगा, अदरवाइज अगर उनको परमिशन नहीं होगी तो कोई कुछ भी कर ले वो इशू नहीं हो पाएगा। तो इस समय सबका टाइम लग रहा है। एटलीस्ट आप लोग अपना रीन्यू के लिए अप्लाई जरूर से कर दें, ताकि अगर दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी सुविधा आनी हो तो आप लोगों को वो मिल सके। तो यहाँ पे देखिए 7 दिन का कहा हुआ है, लेकिन इस समय महीने से 2 महीने लग जा रहे हैं। क्लियरली ये इतना टाइम लग जा रहा है, सबका लग रहा है। <clears throat> Sorry, apply के ऊपर क्लिक कर देंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने भी सेम इसी तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा, जिसके अंदर आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब कुछ होगा। अगर ये ऑप्शन में आपको कुछ भी लगता है कि गलत है तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं। अगर सब कुछ ठीक है तो डायरेक्टली यहाँ पे आपको अपना पुराना labour card का नंबर डालना है, जो कि मेरे पास है इनका, तो वो नंबर मैं यहाँ से डाल देता हूँ। पुराना labour card का नंबर डालने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। आपकी जो बेसिक डिटेल है वो हमेशा ऊपर की साइड में शो होती रहेगी। देखिए दोस्तों, कंटिन्यू करने के बाद आपकी बेसिक डिटेल हमेशा ऊपर की साइड में हमेशा शो करती रहेगी, उसमें कोई डाउट नहीं है। नीचे की तरफ में आपका जो labour card का नंबर वो दिखाएगा, जो उसके डेट्स हैं वो दिखाएगा यहाँ पे। तो इसमें हमें कोई छेड़खानी नहीं करनी है और वैसे भी हम कर भी नहीं सकते इसके अंदर। सीधे नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे पूछेगा नेचर ऑफ वर्क, आप क्या काम करते हैं। तो जो भी आप इलेक्ट्रीशियन, मजदूरी या फिटर, पेंटिंग, बुलडोजर चलाते हैं या कुछ भी समथिंग, क्योंकि ये labour card केवल और केवल कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वर्कर के बनाए जाते हैं। जैसे जो घर बनाते समय चौकीदार यूज होता है, लेबर यूज होती है, उससे रिलेटेड जितने वर्कर होते हैं उनका केवल labour card बनाया जाता है। तो यहाँ पे मैं सबसे मजदूरी का मोस्टली लोग हैं मजदूरी का अप्लाई करते हैं, यहाँ पे ये भी मजदूरी का काम करते हैं, बेलदारी करते हैं, तो यहाँ पे ये ऑप्शन में डाल दिया। उसके बाद ये कहाँ पर काम करते हैं, देखिए यहाँ पूछ रहा है ना कार्यस्थल का पता, तो ये कहाँ पर काम करते हैं वो हमें इसकी लोकेलिटी को डालना है, मेन एरिया डालना है। तो ये वजीरपुर में काम करते हैं।
Wazirpur industrial area, CSA colony, railway line के पास। अब पूरा पता पूछता है कि कार्यस्थल का पूरा पता बताइए, जहाँ पे ये काम कर रहे हैं उसका पूरा पता बताइए। देखिए काफ़ी बार मेरे पास कॉल आती है, पता नहीं कैसा वो नंबर मेरा सर्च करके मिल जाता है। वो लोग बताते हैं कॉल करके क्वेश्चन क्या पूछते हैं कि सर जो काम कर रहे हैं वो उसमें पता हम क्या डालें। दोस्तों आप खुद बताइए कि मैं ये क्या पता बता सकता हूँ कि आप कहाँ पे काम कर रहे हैं? कभी नहीं बता सकता। तो आप जिसका बना रहे हो उन्हीं से कंफर्म करें कि वो कहाँ पे काम कर रहे हैं, उसका एड्रेस यहाँ पे डाल दें। तो जहाँ पे ये काम करते हैं वो एड्रेस मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। देखिए ये तो इनका कंप्लीट एड्रेस हो गया जहाँ पे ये काम करते हैं। अब यहाँ पे देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट ठेकेदार का नाम पूछेगा, जिसके पास वो काम कर रहे हैं, जिसके अंडर में काम कर रहे हैं। अगर लेबर है तो इनका कोई ठेकेदार भी होगा तो उसका नाम यहाँ पे हमें डालना होगा। इसके साथ कितने दिनों से काम कर रहे हैं, देखिए जो अंतिम ठेकेदार है या जिसके साथ काम कर रहे हैं उसके साथ काम करते हुए कितना टाइम हो गया तो वो हमें लिखना होगा। तो इनका रिन्यू कर रहा हूँ यानी 365 दिन से ज़्यादा हो गया तो मैं 365 दिन यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे पूछेगा जो आपका ठेकेदार है उसका एड्रेस बताइए, तो वो यहाँ पे उसका एड्रेस भी हमें डालना होगा। जो ठेकेदार है, ध्यान से, जो ठेकेदार है उसका एड्रेस यहाँ पे डालना होगा। कंप्लीट एड्रेस हो गया। और यहाँ पे देखिए ईमेल आईडी ठेकेदार का पूछता है, ये ऑप्शन आपके पास छोड़ने का हो सकता है कि अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो आप लोग छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। लेकिन ठेकेदार का मोबाइल नंबर डालना मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपको ये डालना ही डालना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने ठेकेदार का मोबाइल नंबर भी डाल दिया। उसके बाद ये पूछेगा कि जहाँ आप काम करते हैं उस जगह कौन सा है, कहाँ पे काम करते हैं, कोई बिल्डिंग है, फैक्ट्री है, गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है, इंस्टीट्यूट बिल्डिंग है, मेंटेनेंस वर्क है, या कोई अन्य है, या घर का कोई बिल्डिंग बनाते हैं, तो उससे रिलेटेड अगर कहीं पे है तो यहाँ पे डाल दे, वरना अन्य करके यानी अदर करके छोड़ दे। उसके बाद ये देखिए यहाँ जो पूछ रहा है ये ऑप्शन मैं ओपन नहीं करूंगा, ये मैं बता देता हूँ कि क्या चीज़ है। देखिए ये बता रहा है कि जो आपने पुराना अकाउंट नंबर दिया था क्या आपका अभी भी वही चल रहा है या कुछ चेंज हुआ है। अगर जितने लोग अकाउंट नंबर चेंज करना चाहते हैं या चेंज हो गया है तो यहाँ नो करके अपना अकाउंट नंबर डाल सकते हैं, पूरा ऑप्शन ओपन हो जाएगा। लेकिन जिन लोगों का पुराना अकाउंट अभी भी चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है तो वो यस रहने दे, क्योंकि इसे छेड़खानी के बाद काफ़ी लोगों के पास एरर शो हो रहा है, तो इसे मैं छेड़ूंगा नहीं, जैसे है ऐसे ही छोड़ दे।
ये दोनों ऑप्शन नो रहेगा, नो रहने दें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो लोग यस करें जो लोग किसी कंस्ट्रक्शन यूनियन के साथ जुड़े हुए हैं, वो यहाँ पे यस करके उस यूनियन का नाम डालना पड़ेगा। तो अगर नहीं है यूनियन के साथ तो कोई दिक्कत नहीं, इसे नो छोड़ दे, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। उसके बाद सीधे नीचे जाएंगे, यहाँ टिक मार्क और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद वही बेसिक डिटेल आपके ऊपर शो हो जाएगी। उसके बाद नीचे हमें केवल 3 डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। 3 में हम क्या क्या अपलोड करेंगे ये भी मैं बताते हुए चलूंगा। देखिए, प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ में आपको अपना आधार कार्ड लगाना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आपको अपना आधार कार्ड ही लगाना है। उसके बाद बैंक की पासबुक को लगाना है। कोशिश करेंगे उसके ऊपर फोटो लगी और उसके ऊपर स्टैंप हो बैंक का। अगर नहीं भी है तो काफ़ी बार दिक्कत नहीं होती, लेकिन काफ़ी लेबर जो डिपार्टमेंट है वो इसे इसके बारे में भी इशू करते हैं। तो कोशिश करें कि आपके पासबुक के ऊपर आपकी फ़ोटो हो, उसके ऊपर बैंक का स्टैंप हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में सेल्फ डिक्लेरेशन मांगेगा। तो सेल्फ डिक्लेरेशन मैंने आप लोगों के लिए आसान काम कर दिया है। आप सिंपल मेरी वेबसाइट पे आएंगे, wazirpurcybercafe.blogspot.com, इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगा ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मैंने बनाया हुआ labour card self declaration. Simple आप इसके ऊपर इस पर टिक करेंगे तो labour card का जो सेल्फ डिक्लेरेशन है वो आप लोगों के सामने बड़े आसानी से शो हो जाएगा। देखिए ये इसको आप लोग पहले से प्रिंट करके भर के रखें ताकि जब आप लोग फार्म को भरें तो आपको डॉक्यूमेंट की वजह से रुकना ना पड़े, एक बार में सब कंप्लीट हो जाए। तो ये सेल्फ डिक्लेरेशन आपको वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है। बेझिझक आप लोग वेबसाइट को ओपन करें। यहाँ पे देखिए 3 चीज़ों के सेल्फ डिक्लेरेशन मैंने डाल रखे हैं जो कि हमेशा जरूरी होता है। labour card का सेल्फ डिक्लेरेशन, SC certificate का सेल्फ डिक्लेरेशन, और ये सेल्फ डिक्लेरेशन सभी में काम आता है लेकिन स्पेशली इनकम सर्टिफिकेट के लिए है। तो ये तीनों सेल्फ डिक्लेरेशन मैंने यहाँ दिया हुआ है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा ताकि आप लोग इसे फॉलो अप करें, और जो भी नए अपडेट्स होते हैं मैं इसके ऊपर कोशिश करता हूँ टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूँ। तो यहाँ पे देखिए ये 3 डॉक्यूमेंट है, ये तीनों डॉक्यूमेंट को मैं अपलोड करते हुए चलता हूँ बिल्कुल आप लोगों के साथ के साथ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले जब जैसे डॉक्यूमेंट पे आएंगे सबसे पहला ऑप्शन खुलेगा डॉक्यूमेंट का नाम सेलेक्ट करने का। तो हमें आधार कार्ड करना है, मैं कर देता हूँ टिक। अब पहले से इनके पास आधार कार्ड अपलोडेड है, UIDAI का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। आधार कार्ड का नंबर बिल्कुल ठीक डालें क्योंकि वो वेरीफाई यहीं से हो जाएगा। तो मैं आधार कार्ड मेरे फ़ोन में एक्चुअली देखिए आधार नंबर डालने के बाद साइड में कहीं भी क्लिक करें। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, अब ये प्रोसेस और ये वेरीफाई हो जाएगा। ये वेरीफाई होना बहुत ज़रूरी है, अगर वेरीफाई नहीं होगा तो आपके labour card को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आधार नंबर बिल्कुल करेक्ट डालें। उसके बाद इस फाइल को यहाँ से चूज़ करके अपलोड करें। फाइल का साइज 100 KB से कम होना चाहिए। देखिए मैंने पूरे डॉक्यूमेंट ओके कर रखे हैं यहाँ पे।
जो भी डॉक्यूमेंट है उसका साइज 100 KB से कम और JPEG format में होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने 100 KB से कम कर रखा है, अपलोड के ऊपर क्लिक कर दूंगा। देखिए बिल्कुल करेक्ट अपलोड हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे की तरफ आएंगे, अब यहाँ पे बैंक पासबुक की डिटेल को डालना है, तो यहाँ पे अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर इसमें डॉक्यूमेंट हम सेलेक्ट करेंगे बैंक पासबुक विद फोटोग्राफ, जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट डिटेल में क्या लिखेंगे, सिंपल है ना यार, जिस भी बैंक ने आपका डॉक्यूमेंट यानी कि पासबुक इशू किया है, सिंपल उस बैंक का नाम डाल दें। इनका SBI का है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, बस इतना हमें डाल देना है। और यहाँ पे अदर कर दें, फिर यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया डाल दें। देखिए पूछे डिपार्टमेंट नेम, तो SBI का पासबुक कौन यूज करेगा, तो डिपार्टमेंट भी SBI होगा, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब यहाँ डॉक्यूमेंट नंबर में अपने अकाउंट का नंबर डाल दें। अकाउंट नंबर डालने के बाद साइड में क्लिक करें और पासबुक को यहाँ से सेलेक्ट करें, अपलोड एंड अपलोड के ऊपर क्लिक करें। ये भी अपलोड हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। सेल्फ डिक्लेरेशन जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगा 100%, ताकि आप लोग यहाँ से पहले से निकाल के प्रिंट करके और भर के रखें। तो यहाँ से मैंने ये कर दिया अपलोड। सबसे लास्ट वाला ऑप्शन होगा self declaration of employment certificate, इसको टिक करेंगे, अदर पे क्लिक करेंगे। अब ये सर्टिफिकेट इशू कौन कर रहा है, देखिए यहाँ से भी निकाल सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी लेट हो जाएगा। सेम यही फॉर्म भी मैंने देखिए यहाँ से भी क्लिक करेंगे तो वही फॉर्म होगा जो मैंने यहाँ पे दे रखा है, सेम फॉर्म है देखिए। तो इसे इशू कौन कर रहा है, तो लेबर डिपार्टमेंट कर रहा है। यहाँ पे कर लिख देंगे डिपार्टमेंट ऑफ लेबर या लेबर डिपार्टमेंट लिखते हैं, बस इतना लिखना है। डॉक्यूमेंट नंबर इसका कोई नहीं होता, तो आप लोग अपने एरिया का पिन कोड, मोबाइल नंबर समथिंग कुछ भी लिख सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। देखिए मैंने ये डाल दिया, साइड में क्लिक कर दिया। अभी यहाँ से सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म देखिए ये बना रखा है मैंने, ओके एंड अपलोड। बहुत बेसिक सी डिटेल को भरना होता है इसके अंदर, कुछ ऐसा नहीं है कि जो आप लोगों को पता ना हो। नाम, एड्रेस, लेबर ठेकेदार का नाम, उसका एड्रेस, बस इतना ही होता है, उससे अधिक कुछ नहीं होता। तो आप लोग इतना भर सकते हैं खुद से भी। किसी की पर्सनल डिटेल है इस वजह से मैं ये डॉक्यूमेंट को दिखा नहीं सकता, उसके लिए सॉरी। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए दोस्तों जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आ जाएगा आपके पास फोटो अपलोड करने का ऑप्शन, तो यहाँ से अपलोड। देखिए दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे फोटो अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा। अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी आपकी फोटो है वो 50 KB से कम होनी चाहिए, 50 KB से कम और JPEG format में। और उसके बाद अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से देखिए फोटो भी सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है।
अब यहाँ से फोटो को मैंने ब्लर किया हुआ है, इस वजह से आपको शो नहीं करेगा, लेकिन फोटो यहाँ पे देख सकते हैं अपलोड हो चुकी है। इसके बाद हम सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, फाइनल सबमिट के ऊपर। देखिए दोस्तों, जैसे आप फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने पूरे फॉर्म का प्रीव्यू खुल के आ जाएगा। ये इसलिए आता है ताकि आप लोग अपने फॉर्म को चेक कर सकें कि कोई गलती तो नहीं है। तो सिंपली यहाँ पे देखिए मेरा पूरा फॉर्म खुल गया हुआ है, मैंने चेक भी कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी में कोई गलती हो भी जाती है तो परेशान ना हो, क्योंकि काफ़ी लोगों से गलती हो जाती है टाइपिंग में। तो एडिट का यहाँ बटन है, इसके ऊपर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। बाकी मेरा पूरा फॉर्म ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक कर दें, ओके। देखिए दोस्तों, जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से खोल के आ जाएगा। यहाँ से आप लोगों को इसकी जो फीस है वो पेमेंट करनी है और ये टोटल अमाउंट जितना शो करेगा हमें इतनी ही पेमेंट करनी है। पेमेंट करने का तरीका फ़ोन पे या पेटीएम के थ्रू आप लोग कर सकते हैं। अब इसका QR code है, इसको स्कैन करके भी आप लोग डायरेक्टली पे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। अब यहाँ पे देखिए इनका जो रजिस्ट्रेशन फीस है वो तो 20 रुपये, लेकिन इनकी लेट फीस 8 रुपये है। टोटल हमें 28 रुपये की पेमेंट करनी है। और पेमेंट करने के बाद जो ट्रांजेक्शन नंबर आएगा वो यहाँ पे हमें डालना है और जो अमाउंट है, अमाउंट तो हमें टोटल यहाँ पे 28 रुपये डाल देना है। तो इसकी मैं पेमेंट कर लेता हूँ अपने फ़ोन पे पेटीएम के थ्रू, और जो उसकी स्लिप होगी दोस्तों उसका स्क्रीनशॉट हमें यहाँ पे लगा देना है। देखिए दोस्तों, यहाँ से मैंने इसकी पेमेंट कर दिया हुआ है, मैं इसका रेफरेंस नंबर यहाँ से डाल देता हूँ। ये जो हमारा UPI का नंबर आता है वही हमें इसके ऊपर डालना होता है। और ये 28 रुपये की मैंने पेमेंट कर दिया है। यहाँ से फाइल को सेलेक्ट, देखिए पेटीएम का स्लो मैं पूरा नहीं दिखा सकता, यहाँ पे देखिए स्लिप, ओके एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। और जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे आप लोग, आपके registered mobile number and email ID दोनों के ऊपर OTP send हो जाएगी। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो ईमेल आईडी आपकी डली होगी उसके ऊपर भी यहाँ दिखाई देगा और जो मोबाइल नंबर है उसके लास्ट के 4 नंबर दिखाई देंगे। तो इसके ऊपर ये सेंड हो चुका है। तो OTP हमें इसके ऊपर सिंपली डाल देनी है और ये मेरा OTP मेरी मेल आईडी पे आ गया। यहाँ से सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों, जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने ये स्लिप बन के आ जाएगा। तो ये प्रिंट डायरेक्ट यहाँ से क्लिक करके निकाल सकते हैं, बाकी आपकी स्लिप यहाँ पे दिखा देगा। देखिए जो 28 रुपए की पेमेंट किया था वो स्लिप के ऊपर भी आ जाएगी और ये आपका आ जाएगा अप्लाई डेट और जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लगेगा वो ये कंप्लीट यहाँ पे देखिए आ चुका है। अब हमें इसके बाद क्या करना है वो उसका प्रोसेस बताता हूँ।
जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, मैंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताया किस तरीके से हमें labour card को रीन्यू करना है। रिन्यू करने के बाद अभी थोड़ा सा समय लग रहा है लेबर ऑफिस में कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से, तो आप लोग एटलीस्ट अप्लाई कर दें। इशू जिस दिन लेबर ऑफिस में काम होगा उस दिन होना स्टार्ट हो जाएगा। अप्लाई करने के बाद हमारे फ़ोन पे एक मैसेज आएगा लाइव फोटो के लिए, तो आप अपनी आईडी पासवर्ड के साथ अपने मोबाइल में लॉगिन करके आप लोग अपनी सेल्फी के साथ में अपनी फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों ये वीडियो कंप्लीट है और आप लोग इसको फॉलो अप करके अपना labour card renew कर सकते हैं।
तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद दोस्तों।